तो दोस्तों, आज की रेसिपी होने वाली है बहुत ही ख़ास, क्योंकि आज हम बनाएँगे बिना किसी केमिकल, बिना किसी आर्टिफिशियल फ्लेवर का यूज़ किए सीधे टमाटर से एकदम चटपटा कुरकुरा नाश्ता, जिसका नाम है tomato triangle. ख़ास बात यह है, इसको बनाने के लिए ना तो आपको आटा गूँथना है, ना इसको बेलना है। एक बार बना लीजिए, पूरे महीने स्टोर कर लीजिए। इसका जो फ्लेवर है बच्चों से लेके बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाला है। tomato triangle बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है चार से पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर, इसको रफली कट कर लिया है। अब इसको ग्राइंड करेंगे, डाल देंगे मिक्सी के जार में। साथ में कलर को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे कोई केमिकल नहीं लिया है। हम यहाँ पे यूज़ करेंगे एक चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर। ये बहुत ही हल्का तीखा होता है, लेकिन कलर बहुत अच्छा आएगा। और मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच नमक या स्वाद अनुसार। अब बिना पानी डाले इसका हम प्यूरी बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए टमाटर की जो प्यूरी है बनके तैयार हो गई है। कितना परफेक्ट रेड कलर आ गया है बिना किसी फ़ूड कलर के। टमाटर को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम बेस के लिए एक कटोरी सूजी। आप बारीक वाली, मोटी वाली कोई भी सूजी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और साथ में डाल देंगे इसमें हम बेस के लिए दो चम्मच मैदा। मैदा हम बहुत कम यूज़ करेंगे, लगभग दो चम्मच। अब इसमें ऐड कर देंगे हम एक कप पानी और एकदम अच्छे से बैटर बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए जो बैटर है बनके तैयार हो गया है। सभी चीज़ों को पहले हम क्या करेंगे, मिक्सी में काफ़ी अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, ताकि जो बैटर है वो एकदम क्रीमी टेक्सचर में आ जाए। ये देखिए अच्छे से ब्लेंड कर लिया मैंने, लेकिन जो बैटर है अभी बहुत गाढ़ा है, इसको हम थोड़ा सा पतला कर लेंगे ताकि जो शीट बनेगी हमारी tomato triangle की एकदम परफेक्ट बनेगी। तो मैंने यहाँ पे जितना जार में बैटर लगा था ना, उसमें हल्का सा पानी डाल के निकाल लिया है, अच्छे से मिला देंगे, ज़रूरत के हिसाब से और ऐड कर देंगे। और ये देखिए जो बैटर है बनके तैयार हो गया है, ना बहुत पतला है ना बहुत गाढ़ा है। शीट बनाएँगे ना एकदम अच्छे से फैलेगी तवे पे। तो यहाँ पे tomato triangle का जो बैटर है बनके तैयार हो गया है। चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ गैस पे रखेंगे हम नॉन स्टिक तवा, लोहे तवे का यूज़ नहीं करना है हमको। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे, यानी मध्यम आंच पे आधी चम्मच तेल डाल देंगे, अच्छे से फैला देंगे। और तेल का हमें यूज़ एक ही बार करना है, बार बार नहीं करेंगे। तवे को ग्रीस कर दिया मैंने, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे, एक कलछी बैटर लेंगे, अच्छे से फैला देंगे। यहाँ पे बस आपको एक ही पॉइंट नोट करना है, जब भी आप बैटर फैलाएं तवा आपका हल्का गर्म होना चाहिए, बहुत गर्म रहेगा शीट फैलेगी नहीं, चिपक जाएगी। तो ये देखिए, तो ये देखिए मैंने यहाँ शीट को अच्छे से फैला दिया है, ना बहुत मोटी है ना बहुत पतली है। जब ऊपर का जो गीलापन है ड्राई हो जाएगा फिर भी आपको छेड़ना नहीं है, इसको निकालना नहीं है। और ये देखिए जब शीट हमारी अच्छे से पक जाएगी वो तवे को अपने आप ही लूज आउट कर देगी। ये देखिए जल्दबाजी करेंगे, निकालने की कोशिश करेंगे, शीट फट जाएगी। तो यहाँ पे जो एक शीट हमारी टमाटो फ्लेवर की बनके तैयार हो गई है, ये देखिए। इसको हम एक साइड सेकेंगे, दो साइड नहीं सेकना है, एक साइड सेक गई है, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे हमारी एक टमाटो शीट जो है बनके तैयार हो गई है। निकाल लेते हैं प्लेट पे ठंडा करने के लिए। सेम प्रोसेस से हम मीडियम फ्लेम पे सभी शीट को तैयार कर लेंगे। बस ध्यान रखना है, तवा जो है आपको बहुत गर्म नहीं होना चाहिए, अच्छे से फैला देंगे। और साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है, आपके लिए फ्री है, लेकिन हमारे लिए हेल्प हो जाती है, एक मोटिवेशन का काम करती है, ताकि आपके लिए और भी अच्छी अच्छी रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर करती रहूँ। और यहाँ पे देखिए मैंने दो शीट बना के तैयार कर ली है। सेम प्रोसेस से हम क्या करेंगे, सभी शीट को बना के तैयार कर लेंगे, फिर ठंडा करके फिर दिखाएँगे आपको। और ये देखिए मैंने यहाँ पे सभी टमाटो शीट को बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए कितनी सारी शीट बन के तैयार हुई है। सभी ठंडी भी कर ली मैंने, ठंडी हो जाएगी इसके बाद ही यूज़ करेंगे। और ये देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, ना बहुत मोटी है ना बहुत पतली है, मीडियम साइज़ की है। ये देखिए तो यहाँ पे टमाटो शीट बन के तैयार हो गई है। अब इसका यूज़ कैसे करेंगे वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने क्या किया है, तीन शीट ली है, इसको हम इक्वल कर लेंगे। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है पिज़्ज़ा कटर, आप चाकू भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसको कट कर लेंगे। इस तरह से कट करने के बाद में हम क्या करेंगे, पहले साइड को ट्रिम कर देंगे ताकि जो शेप है ट्रायंगल का एकदम परफेक्ट आए। इसको फेंकेंगे नहीं, इसको हम क्या करेंगे बाद में फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए इस तरह से कट कर लेंगे, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे आप फॉलो कर लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इस तरह से कट कर लिया है। अभी बहुत सिंपल है, अब करना क्या है, हम एक पैटर्न लेंगे इस तरह से। ये देखिए मैंने यहाँ पे एक साथ में चार पाँच ले लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, बीच से डिवाइड कर देंगे तो स्क्वायर शेप बन जाएगा हमारा ट्रायंगल। ये देखिए है ना कितना आसान रेसिपी, बहुत सिंपल है, टाइम बहुत ही कम लगता है। रेसिपी इतनी आसान है बच्चे बना सकते हैं आराम से। सभी को हम कट कर लेंगे और शेप दे देंगे इस तरह से। वैसे आप जैसे मन चाहे कट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक बैच को कट कर लिया है। ये हमारी तीन शीट है जो अच्छे से कट गई है। हल्का सा ट्रिम किया, इसको हम बाद में फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे तीन शीट अच्छे से कट गई, इसको फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए पैन लिया मैंने ताकि अच्छे से ये फ्राई हो जाए। तेल को मैंने मीडियम फ्लेम पे गर्म किया है ताकि जो शीट है हमारी अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाए, लेकिन जो कलर है ना रेड कलर, वो बहुत ज़्यादा डार्क ना हो। तो ये देखिए, और जितना एक बार में आराम से आ जाएगा उतना डाल देंगे, ओवरलैप नहीं करेंगे। अभी ये बहुत नरम है तो इसको मीडियम फ्लेम पे हम धीमे धीमे फ्राई करेंगे। जैसे क्रिस्पी होता जाएगा उसको आराम से चलाते जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये अच्छे से क्रिस्पी हो रहा है, कलर भी चेंज हो रहा है हल्का सा, लेकिन मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो कलर ऐसे बना रहेगा, बहुत डार्क नहीं होगा, अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाएगा। एक बैच को फ्राई करने में आराम से चार से पाँच मिनट का समय लग जाता है ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, करारा सा हो जाए, नम ना रहे ये अंदर तक।
तो फाइनली अच्छे से क्रिस्पी हो गया है ये, चेक कर लीजिएगा आप। तो यहाँ पर इसको निकालें छन्ने पे ताकि जितना एक्स्ट्रा तेल वो निकल जाए। और फिर ये देखिए फाइनली हमारा tomato triangle बनके तैयार हो गया है। बिल्कुल आसान तरीके से। अभी बहुत गर्म है, लेकिन मैं आपको तोड़ के दिखा रही देखिए कितना क्रिस्पी है ना, बहुत ही मज़े का बना हुआ है। सेम प्रोसेस से हम क्या करेंगे, मीडियम फ्लेम पे एक बैच को और फ्राई कर लेंगे। काफ़ी सारे ट्रायंगल बन जाते हैं एक कटोरी सूजी से। परफेक्ट तरीके से फ्राई करेंगे, बहुत ही मज़े के कुरकुरे करारे बनेंगे। जैसे बाज़ार के चिप्स कुरकुरे होते हैं ना, जो कि बच्चों को बड़े को सभी बहुत पसंद आते हैं, ये बनाइएगा, इसके आगे सब फीका लगने वाला है, इतना टेस्टी बनता है। तो ये देखिए मैंने और फ्राई कर लिया है मीडियम फ्लेम पे। एक बैच को फ्राई होने में चार से पाँच मिनट का समय लग जाता है। फ्राई करने के बाद में निकाल लेंगे प्लेट पे ठंडा होने के लिए। और कलर देखिए कितना परफेक्ट आया है, कोई फूड कलर नहीं है, कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर नहीं है। खाएंगे तो बस खाते रह जाएंगे, रोक नहीं पाएंगे अपने आप को। बस ऐसे ही हम क्या करेंगे, सभी को फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे सभी tomato triangle को देखिए मैंने फ्राई कर लिया है, बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरे करारे हैं। ये देखिए आवाज़ सुनिए आप, ठंडे होने के बाद भी बहुत ही मज़े के क्रिस्पी करारे बने हुए हैं। तो आप चाहें इनको ऐसे एंजॉय कर सकते हैं। इसमें अपना बहुत अच्छा टमाटो फ्लेवर है ही है, लेकिन आप चाहते हैं इसको और टेस्टी बनाना, जैसे मार्केट के होते हैं ना चटपटे मसाले वाले, उसके लिए आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आपके ऊपर है ये आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच अमचूर पाउडर और साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए आधी चम्मच काला नमक। सफ़ेद नमक हमने बैटर में यूज़ किया था ना, तो अब इसमें ऐड कर देंगे हम आधी चम्मच काला नमक। और एक पाउच मैंने यहाँ पे लिया है पास्ता मसाला। ये डालना ऑप्शनल है, नहीं डालना चाहे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे बहुत अच्छा सा टैंगी फ्लेवर आता है। अब इसको हम अच्छे से सेक कर लेंगे ताकि सारे जो मसाले हैं सभी ट्रायंगल पे अच्छे से चिपक जाएं। और ये देखिए अच्छे से सेक कर दिया है मैंने। सेक करने के बाद में ये देखिए चटपटे कुरकुरे करारे मसाले वाले हमारे tomato triangle. जो भी खाएगा किसी को यकीन नहीं होगा कि आपने इसको घर में बनाया है, इतने टेस्टी बनते हैं। बाजार का नाश्ता भी इसके आगे फीका लगेगा, इतने क्रिस्पी करारे, साथ में चटपटे मसालेदार। मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंड आपको आज का नाश्ता बहुत बहुत पसंद आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा, कुछ नया होगा। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि इस तरह की और भी नई नई रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर करती रहूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ में, जो कि और भी मज़े की होने वाली है। अभी के लिए thank you, take care and bye bye.
Facebook, Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka Kitchen Zone.